हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Amit's Classes में। दोस्तों, मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं बहुत जल्द ही आप लोगों को Ancient History, उसके बाद फिर आऊँगा मैं मॉडर्न हिस्ट्री पे, मिडवल हिस्ट्री पे, इन तीनों हिस्ट्री से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा जो कि लोअर पीसीएस या फिर Mandi Parishad, railway NTPC, SSC का सीएचएसएल हो, सीजीएल हो या फिर सीपीओएसआई हो, सभी की परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस जो हैं वो कई बुक से लिए गए हैं, जैसे मुकेश बर्नवाल सर की बुक से लिया गया है, लूसेंट से लिया गया है और और घटना चक्र की बुक से भी एक दो क्वेश्चंस यहाँ पे लिए गए हैं। तो उन्हीं क्वेश्चंस की हम बात यहाँ पे करेंगे। देखिए, मोस्ट क्वेश्चंस तो कॉमन होते हैं, ठीक है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कॉमन हैं, तो मैं उन्हीं क्वेश्चंस की यहाँ पे बात किया हूँ जो कि कॉमन भी है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये 25, 30, 40 क्वेश्चंस आपको मुश्किल से 10 मिनट के अंदर आपका बढ़िया से रिवीजन हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो क्योंकि मेरा काम है कि आपको पेपर के पहले अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करना, तो मेरा जो फोकस है उसी पे है। ठीक है, तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे चैप्टर फर्स्ट पे, चैप्टर फर्स्ट सिंधु घाटी सभ्यता। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले क्वेश्चन से, पहला क्वेश्चन हमारा कहता है कि हड़प्पा नामक पुरास्थल के बारे में सर्वप्रथम जानकारी किसने दी थी? तो ये सर्वप्रथम जानकारी दी थी चार्ल्स मैसन ने 1826 में। इन्होंने जब दी थी ये जानकारी तो लोगों ने इनकी बात को सीधे से नकार दिया था, बट जब में जब बाद में फिर से खनन हुआ तो उन्हें लगा कि हाँ, चार्ल्स मैसन जी 1826 में जो बात बोले थे वो सही था। इसीलिए यहाँ पे अगर सर्वप्रथम की बात आएगी तो आपका आंसर होना चाहिए चार्ल्स मैसन। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं भारतीय पुरातत्व के पिता के उपनाम से कौन प्रसिद्ध था? तो ये थे अलेक्जेंडर कनिंघम। ठीक है, इन्हें भारतीय पुरातत्व का पिता भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, पुरालेख विद्या का अभिप्राय क्या है? तो पुरालेख विद्या का अभिप्राय है शिलालेखों का अध्ययन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? तो कांस्य युग की थी। ठीक है, क्योंकि इसको कांस्य युगीन सभ्यता कहा ही जाता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो ये थे दयाराम सहनी 1922 में। ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, राखाल दास बनर्जी भी हैं लेकिन वो नहीं है, हम आगे उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था वो था हड़प्पा। ठीक है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित था? तो ये था रावी नदी के किनारे स्थित था। ठीक है, मोहनजोदड़ो और चन्हुदड़ो के खंडहर किस नदी के तट पर पाए गए थे? तो ये थे सिंधु नदी के तट पर। अब अगर आपने मोहनजोदाड़ो फिल्म देखी है ऋतिक रोशन वाली, तो उसमें आपने देखा होगा कि मोहनजोदड़ो मूवी में वो लोग सिंधु नदी की बार बार बात की करते हैं, सिंधु नदी की पूजा भी करते हैं। तो कभी-कभी कोई कोई पुरानी मूवीज़ हमें देखनी चाहिए। अगर आप मोहनजोदाड़ो मूवीज़ देख लेते हैं, देखे होंगे, तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पे जो मोहनजोदड़ो से रिलेटेड होगा वो आपको कंफर्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर, बात करते हैं, कालीबंगन किस प्रदेश में विद्यमान है? तो ये है राजस्थान में। ठीक है, हड़प्पा के जो निवासी थे वो कैसे थे? तो वो थे शहरी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया दोस्तों ये चीज़, ठीक है, कि हड़प्पा के निवासी कैसे थे। तो हमें लगेगा कि ग्रामीण थे या जंगली रहे होंगे, लेकिन ऐसा नहीं, वो शहरी थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थी? तो जो गलियां थी वो थी चौड़ी और सीधी, ठीक है। बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? तो बिना दुर्ग का जो था वो था चन्हुदड़ो, ठीक है। अपवाह तंत्र का निर्माण सबसे पहले किस सभ्यता के लोगों ने किया था? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने किया था अपवाह तंत्र। अगर एग्जाम में पूछा जाता है अपवाह तंत्र का निर्माण, तो आपका आंसर होना चाहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के घर किसके बनाए गए थे? तो देखिए ईंट का बनाया गया था, क्योंकि ईंट के बने थे तो यहाँ पे ये चीज़ हमें कंफर्म हो जानी चाहिए कि सिंधु घाटी जो सिंधु सभ्यता के लोग थे उनको ईंट की जानकारी थी, ठीक है, यानी कि काफ़ी डेवलप थे वो, साइंटिफिक थे वो, आ, बहुत पहले ही ईंट का उन्होंने खोज कर लिया था, इसका मतलब हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्यतः व्यवसाय क्या था? तो इनका व्यवसाय था कृषि, ठीक है, कृषि के ही माध्यम से ये लोग करते थे। आपने देखा होगा मोहनजोदड़ो फिल्म में कि वो लोग नील की खेती करते थे, फिर उसको लेके जाके बाजार में बेचते थे। आगे हम पढ़ेंगे कि वो किस तरीके से लेन देन करते थे, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो वो थे कपास में, ठीक है। हड़प्पावासी जो थे वो सब ज़्यादा कपास का उत्पादन करते थे। सिंधु सभ्यता में, सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में किस जानवर का उल्लेख नहीं था? तो वो है गाय, क्योंकि उस टेराकोटा में भैंस भी है, भेड़ भी है, सुअर भी है आदि का वर्णन तो है, बट गाय का वर्णन नहीं है, क्योंकि गाय जो है वो आर्य समाज जब आया था तो वो लेके आया था, ठीक है। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह कौन सा था? ठीक है, ये है लोथल। बंदरगाह भी था उस समय, और इसी के थ्रू वो लोग इराक से काफ़ी व्यापार करते थे, तो लोथल से ही था। और सिंधु सभ्यता का बंदरगाह अगर पूछा जाता है तो आपका आंसर होना चाहिए लोथल। चलिए, पैमानों की खोज से ये सिद्ध हो गया था कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? तो ये खोज हुई थी लोथल पे, ठीक है। कहाँ मिला था मतलब, तो जाहिर सी बात है कि बंदरगाह पे वो लोग नाप तौल काफ़ी करते रहे होंगे, तो जाहिर सी बात है कि लोथल पे ही होगा, ठीक है। देवी माता की पूजा संबंधित थी सिंधु देवी की पूजा से। आपने देखा होगा कि उस मूवी में कि वो लोग सिंधु देवी की पूजा भी करते थे, ठीक है। मैं बार-बार उस मूवी का नाम क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि अगर आपने देखा होगा तो आपका कॉन्सेप्ट जरूर क्लियर हो जाएगा, फिर आप कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। सिंधु सभ्यता ने घोड़े के पाले जाने का स्पष्ट प्रमाण नहीं मिलता है। ये नोट है, मैं ऐसे ही कंटेंट आपको देने की भरपूर कोशिश करूंगा कि जो आप पढ़ो तो आपको लगे कि सर ने जो दिया है रिवीजन के लिए वो बहुत अच्छा था। खुश हो जाओ आप, और अब खुश हो के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के पास, और वीडियो लाइक कर दो। इसी यही मेरा एम है, ठीक है। वैसे तो दोस्तों पच्चीस हज़ार प्लस सब्सक्राइबर है हमारे पास, और जो व्यूज है वो ढाई सौ भी नहीं है। ये पता नहीं क्यों नोटिफिकेशन जाता है कि नहीं जाता है आप लोगों के पास, या फिर नोटिफिकेशन जाने के बाद भी आप लोग नहीं देखते हो, पता नहीं क्या हो रहा है, लेकिन कुछ गलत ज़रूर हो रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
मातृ देवी, पशुपति, पीपल आदि की उपासना सिंधुसभ्यता के लोग करते थे। अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि सिंधुसभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे, तो अगर उसमें है मातृ देवी तो जाहिर सी बात है वो होंगी, अगर पशुपति हैं तो वो होगी, पीपल है तो वो होगी, और अगर ये तीनों हैं तो ये तीनों होंगे, ठीक है। और अगर इनमें से कह दिया गया कि सिंधुसभ्यता के लोग किसकी उपासना नहीं करते थे और ये तीनों ऑप्शन में है, उसके बाद अगर जैसे कोई और ऑप्शन में आ गया तो वो कट हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा अगर क्वेश्चन घुमा भी रहे हैं तो आपको अगर ये सब क्लियर है तो जाहिर सी बात है कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो सही जाएगा, क्वेश्चन सही होगा, ठीक है। यहाँ पे भी देख लीजिए, पशुपति मुद्रा पे व्याघ्र, हाथी, गैंडा, भैंसा, पशु समूह अंकित था। कौन कौन से पशु थे? व्याघ्र, हाथी, गैंडा, भैंसा, ठीक है। तो यहाँ से ये भी ऐसे घुमा के थोड़ा सा कई बार पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे। <clears throat> हड़प्पा सभ्यता की मुद्राओं पर बना स्वास्तिक का चिन्ह सूचक है सूर्य पूजा का, ठीक है, सूर्य पूजा का वो सूचक था। सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो वो था लोहा, जिसका ज्ञान उन्हें नहीं था। हाँ, पुरातत्विक साक्ष्य के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का किस प्राचीन सभ्यता से घनिष्ठ संबंध था? तो वो था इराक। हमने अभी आपको बताया था कि लोथल में व्यापार करने के लिए इराक से काफ़ी व्यापार होता था, तो जाहिर सी बात है कि उनके संबंध भी जो रहे होंगे वो इराक से काफ़ी घनिष्ठ रहे होंगे। आदमी अपने घनिष्ठ मित्र के ही साथ ही व्यापार करता है। सिंधु घाटी के लोगों का व्यापार किस माध्यम से होता था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा भी जाता है। यहाँ पे हम थोड़ा सा बात भी करेंगे। और सिंधु घाटी के लोगों का व्यापार किस माध्यम से होता था? तो वस्तु विनिमय। वस्तु विनिमय का मतलब क्या होता है दोस्तों? जैसे कि यहाँ पे कोई आ, ये मान लो कोई आर है और ये कोई एस है। अब इसके पास मान लो गेहूँ है, ठीक है, और इसके पास पैसे तो नहीं है बट इसके पास भी चावल है। तो इसने कह दिया कि तुम हमें गेहूँ दे दो, हम तुम्हें चावल दे दें, और आपस में समान वस्तुओं का विनिमय, यानी कि एक दूसरे को वस्तु दे के अपना काम चला रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाता है वस्तु विनिमय। इन, इसने इनको चावल दिया, इन्होंने इनको गेहूँ दिया, ये हो गया वस्तु विनिमय। आई होप आपको ये चीज़ कंफर्म हो गई होगी। एग्जाम में अगर वस्तु विनिमय आता है तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति के नाम से क्यों पुकारा जाता है? क्योंकि सर्वप्रथम हड़प्पा के टीले की ही खुदाई हुई थी। पूछा भी जा सकता है कि हड़प्पा राजधानी थी या ऐसे कुछ ऑप्शंस दिए जाएंगे, लेकिन आपका आंसर होना चाहिए कि हड़प्पा के टीले की ही खुदाई सर्वप्रथम हुई थी, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति भी कहा जाता है। किस नगर किस घर, किस नगर में घर मुख्य सड़क की ओर खुलते थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीसीएस तक का क्वेश्चन है, ये पूछा भी जाता है। तो वो है लोथल। लोथल में मुख्य जो मतलब जो घर थे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे, ठीक है। सिंधु घाटी के लोग लगभग किसके द्वारा शासित थे? तो वो थे व्यापारियों के द्वारा, ठीक है, जो व्यापार करने आते थे और जो बड़े-बड़े व्यापारी थे उनके द्वारा शासित होते थे वो, कि हाँ ये बिजनेस करेगा, ये बिजनेस नहीं करेगा, यहाँ से बिजनेस करना पड़ेगा, यहाँ से बिजनेस करना पड़ेगा। तो मतलब आपने देखा होगा कई बार, जैसे कि डॉक्यूमेंट्रीज़ में भी देखे होंगे पुरानी जो है उनमें भी ऐसे ही बताया गया है, ठीक है। तो यही है कि व्यापारियों के द्वारा ही लगभग शासित थे, लेकिन ये लगभग है।
सैंधव लोग किस धातु का सबसे अधिक प्रयोग करते थे, यानी कि उस समय सबसे ज़्यादा किस धातु का प्रयोग होता था, तो वो धातु था तांबा, इसीलिए इसे कांस्य युगीन युग कहा गया, ठीक है। वह कौन सी लिपि है जो हड़प्पाई लिपि के सर्वाधिक करीब थी? तो वो लिपि है ब्राह्मी। ब्राह्मी लिपि ऐसी है जो हड़प्पाई लिपि के सर्वाधिक करीब मानी जाती है, ठीक है। और फिर यहाँ पे हम लास्ट बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे कि क्या है ये, कि मोहनजोदड़ो का सिंधी हो गई है, सीधे नहीं, ठीक है। सिंधी भाषा में क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है मृतकों का टीला, ठीक है। तो I hope ये जो थर्टी प्लस थ्री नोट्स यहाँ पे थर्टी थ्री क्वेश्चंस की जो बात हुई है, यहाँ से आपका रिवीजन बहुत अच्छे से हो गया होगा सिंधु घाटी सभ्यता को लेके। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम आगे बात करते चलेंगे। यहाँ पे आ, करीब नौ से लेके दस चैप्टर पे हम यहाँ पे फोकस करेंगे और यहाँ से अगर आपने इन नौ दस चैप्टर्स को देख लिए तो मैं आपको बता रहा हूँ AncientHistory से अगर कभी भी क्वेश्चंस आते हैं तो वो निकल के नहीं जाएंगे और Mandi Parishad के एग्जाम में तो देखिएगा कि नहीं छूटेगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। बस इतना ही कहूँगा, बहुत मेहनत करनी पड़ती है यार, अकेला ही हूँ, ये सब चीज़ें बनाना फिर उसको करना, क्योंकि लाइक मतलब लाइक वाली बात नहीं है, क्योंकि पच्चीस छब्बीस हज़ार लोग हैं, ठीक है, और व्यूज़ हमारे पास कितना आ रहा है, सिर्फ दो सौ भी आने में हालत ख़राब हो जा रही है, ठीक है। तो पता नहीं क्यों हो रहा है, ये शायद यूट्यूब पॉलिसी है या कुछ और है, लेकिन अगर आप करेंगे थोड़ा सा मेरा, आप थोड़ी सी मेरी मदद करेंगे तो मुझे और अच्छा लगेगा कि मैं आप लोगों की जम के मेहनत करूं, ठीक है, आप लोगों के लिए। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।